तो जहिन साथ यो मेरे यूटूब चनल में आप लोगा स्वागा थे इस भीड में आप लोग देखाने जा रहा हूं SECGD 2024 का Re-Exam का Admir Card डाउनलोड होना शुरू हो गया है जिन राज्य का एक्जाम जो केंसिल हो गया था देखिए इस वीडियो में आप लोग को देखाने जा रहा हूं जो Admir Card का इस से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं तो देखिए Admir Card लिंक एक्टिवेट हो चुका है तो Central Region के पहले देख लेते हैं कुछ रिजन का एक्टिवेट होया है और सबी रिजन का एक्जाम तो केंसिल नहीं हो था ठीक है तो इतने थे तो बेसी भाग क्या है Central Region का है तो जैसे ही मैं Central Region पर क्लिक करता हूँ तो देखिए जो Central Region का Main Website है वो अपन हो जाएगा जैसे ही आप लोग यहाँ पर देखिए उपर के तरफ यहाँ पर जो जो Candidate थे शिर्फ वो लोग यहाँ पर Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं तो चलो आप लोग को देखाते हैं जो किस तरह से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं तो जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे जो ओप्शन यहाँ पर दिया गया है नीचे तरह आप लोग क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर Admit Card का ओप्शन जो आप लोग डाउनलोड करने का यहाँ पर महजूद है देखिए आप लिका इस्टेटर्स एन एडमिट का डाउनलोड देखिए 30 मर्ज का एक्जाम होने बाला है जैसे ही आप लोग यहाँ पर किलिक करेंगे तो देखिए रिजिस्टेशन आप लोग किये हैं ओ आईडी देकर यहाँ पर भर सकते हैं और देट अब बर्थ देकर आप लोग यहाँ पर एडमिट का डाउनलोड कर सकते हैं ठीके तो क्या है सेंटर डिजन के जितने भी जो सेंटर डिजन का सी आर रिजन का जो एक्जाम केंसिल हुआ है उन लोगों का सिरिफ यहाँ पर एडमिट काड डाउनलोड होगा ठीक है तो और रेजन के देख लेते हैं जो एडमिट काड लिंक एक्टिवेट हुआ है नहीं तो देखते हैं नौर्थ इस्टेन रेजन का जो कुछ बच्चे का एक्जाम केंसिल हुआ है तो देखते हैं एक्टिवेट हुआ है नहीं एडमि के तरफ आप लोग जैसे ही आएंगे ससी जीडी दो हजार चोवीस का जो री एक्जाम का डेट दियागा है 30 मार्च का इन लोग का एक्जाम होने वाला है तो दिखिए दर आप लोग यहां पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो एडिमिट काट का जो ओप्षिन है आप लोग का डाउनलोड कर सकते हैं नहीं तो आप लोग यहां पर रोल लमर देकर भी और डेट अब बार्च देकर भी डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तों आप लोग को मैं बता दिया हूं